Hello everyone and welcome to Mister Introdent YouTube channel. आज इस वीडियो में हम WORLD TRADE PATTERN और ट्रेंड्स को समझेंगे। क्या होता है international trade, क्यों दो कंट्रीज़ आपस में ट्रेड करती हैं या फिर दुनिया की जितनी भी कंट्रीज़ है आपस में एक दूसरे से क्यों ट्रेड करती हैं, कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं international trade को, कुछ इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स जो international trade में वॉल्यूम क्या होता है, कॉम्पोजिशन क्या होता है या डायरेक्शन ऑफ ट्रेड क्या होता है, इसको समझेंगे। फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा patterns of international trade. Medieval age में कैसा पैटर्न था, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद कैसे पैटर्न चेंज हुआ, वर्ल्ड मैप की मदद से इसे समझेंगे हम लोग। फिर आपका World War 2 के बाद में कैसा, अ, एक ड्रास्टिक चेंज आया पूरे WorldEconomy में और ट्रेड का पैटर्न फिर से एक बार बदला, तो उसको भी हम लोग समझेंगे। trading blocs क्या होते हैं इनको इन शॉर्ट हम लोग समझेंगे, क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी ही WORLD TRADE में, या आप कह सकते हैं कुछ कंट्रीज़ को, कुछ रीजनल कंट्रीज़ को आपस में जोड़ने के लिए और ट्रेड के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे covid-19, काफ़ी टाइम अब हो चुका है covid-19 को, फिर भी उसके कुछ इम्पैक्ट्स, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका लॉन्ग लास्टिंग इम्पैक्ट रहता है, तो वैसे ही covid-19 का जो इम्पैक्ट है वो आज भी ट्रेड पर पड़ रहा है, तो उसको समझेंगे। फिर 2023 का कैसा, अ, GlobalTrade आउटलुक रहा है, WTO की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हम लोग इसे लेकर चलेंगे। कौन सी ऐसी कंट्रीज़ है जो कि, अ, अभी भी ट्रेड में डोमिनेट कर रही हैं वर्ल्ड पे, ए, या कौन सी ऐसी हैं जो पहले से बेहतर हुई हैं। अभी का जो twe-, latest जो डेटा है जो WTO ने दिया उसके अकॉर्डिंग क्या ट्रेड वॉल्यूम है, किस तरीके से वर्ल्ड की जीडीपी ग्रो कर रही है, उसको हम लोग, अ, काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा से एम्पेरिकल स्टडी करके भी समझेंगे। उसके बाद हम लोग जो लेटेस्ट अक्टूबर मंथ के बाद में अब जो हमारा इसराइल और हमास का कन्फ्लिक्ट चल रहा है उसका क्या इम्पैक्ट है WorldEconomy पे, साथ ही साथ उसका क्या इम्पैक्ट है इंडियन इकोनॉमी पर, इसको भी हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। सो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। काफ़ी सारे मैप्स को हमने यहाँ पर इंक्लूड किया है, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट एम्पेरिकल डेटा को भी इंक्लूड किया है। So without wasting much time let us start with world trade pattern and trends.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you.
देखो, सबसे पहले हम लोग समझते हैं आखिर international trade होता क्या है। Trade refers to the exchange of goods and services, यानी एक कंट्री से दूसरी कंट्री, एक कंट्री के अंदर ही एक स्टेट से दूसरे स्टेट, या फिर आप कह सकते हैं, देखो दो टाइप के आपके ट्रेड्स आप डिफाइन कर सकते हो। एक तो होता है आपका नेशनल या फिर इंटरनल ट्रेड जो कि कंट्री के अंदर हो रहा हो, और एक होता है international trade जो कि दो कंट्रीज़ के बीच में हो रहा हो या कई सारी कंट्रीज़ के बीच में हो रहा हो। टाइप्स ऑफ ट्रेड को हम लोग दो और तरीके से ले सकते हैं, जैसे बायलैटरल ट्रेड जो केवल किसी दो कंट्री के बीच में हो रहा हो, और मल्टीलैटरल ट्रेड जो बहुत सारी, अ, कंट्रीज़ के बीच में आपस में हो रहा हो, तो उसे हम लोग मल्टीलेटरल ट्रेड कहते हैं। तो ट्रेड क्या है आपका? सेलिंग और बाइंग ऑफ गुड्स। एक सेलर कंट्री होगी, एक बायर कंट्री होगी, एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स। अब देखो क्या फैक्टर्स ऐसे होते हैं जो कि international trade को अफेक्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ difference in natural resources and products. कई कंट्रीज़ के पास नेचुरल ऐसे रिसोर्सेज ही नहीं अवेलेबल होते जो उन्हें इंपोर्ट करवाने पड़ते हैं या जिनको उन्हें ट्रेड करके लाना पड़ता है। तो ये बेसिक एक चीज़ हो गई। नेक्स्ट क्या है? Population size and cultural factors. कई बार क्या होता है कि कुछ कंट्रीज़ का जो आपका पॉपुलेशन है वो बहुत एक्सटेंसिवली ग्रो कर रहा है। जैसे इंडिया की बात कर ले, अभी इंडिया जो है वो मोस्ट पॉपुलस कंट्री है, तो इंडिया की जो नीड्स है वो केवल और केवल डोमेस्टिक ट्रेड से या इंटरनल ट्रेड से ही नहीं पूरी हो पाएगी, उसके लिए international trade इंडिया को करना पड़ेगा। इकोनॉमिक ग्रोथ जैसे जैसे समय बढ़ता है, जैसे जैसे आगे चीज़ें एडवांस होती है, टेक्नोलॉजी आगे बढ़ती है, इकोनॉमी जैसे जैसे ग्रो करती है, वैसे वैसे नए प्रोडक्ट्स की भी ज़रूरत पड़ती है या फिर नई चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, या ओवरऑल आप कह सकते हैं प्रोडक्शन इंक्रीज होता है तो एक्सपोर्ट भी करना पड़ता है। कैपिटल इन्वेस्टमेंट, देखो the extent of foreign investment particularly in developing country significantly affects the volume, type, pattern, ये सारी चीज़ों को अफेक्ट करता है। यानी फॉरेन इन्वेस्टमेंट अगर हो रहा है किसी डेवलपिंग कंट्रीज़ में तो उसमें ज़्यादा ट्रेड होगा, तो इस वजह से आपका इन्वेस्टमेंट भी इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट है ट्रांसपोर्ट। पुराने टाइम पर ट्रांसपोर्ट उतना फीजिबल नहीं था, उतने अच्छे से ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाता था, या ऐसा आपका एयरवेज नहीं थी, आपकी पोर्ट्स नहीं थे प्रॉपर, या आपका रेलवेज़ नहीं था। अब जैसे जैसे समय आगे बढ़ा है, रेलवेज़ आ गई, आपकी वाटरवेज आ गई है, शिप्स है, कैनाल्स है, जहाँ से आपका आ, सारी ट्रेड भी होती है कई बार। तो इसकी वजह से क्या हो गया, ईजी हो गया, ये भी GlobalTrade को इम्पैक्ट करता है। साथ में गवर्नमेंट की पॉलिसीज़, गवर्नमेंट अपने देश में फ्री ट्रेड लगा रही है या फिर प्रोटेक्शन लगा रही है, वो भी आपके ट्रेड को डिटरमाइन करता है। नेक्स्ट चीज़ हम लोग देखेंगे important aspects of international trade. सबसे पहले होता है volume of trade. Volume of trade का मतलब क्या है कि कितने, कितना अमाउंट ऑफ गुड जो है वो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट हो रहा है या इंपोर्ट हो रहा है या ओवरऑल ट्रेड हो रहा है। अब हम लोग गुड को तो नाप सकते हैं कि यार एक किलो है, दो किलो है, दस किलो है, एक टन है, दस टन है, ए हज़ार टन है, लेकिन हम लोग सर्विसेज को नहीं नाप सकते। तो हम लोग इसके वेट को ना लेकर के हम लोग अब क्या लेते हैं, वैल्यू, कितने वैल्यू की गुड्स एंड सर्विसेज किसी एक कंट्री से दूसरी कंट्री में ट्रेड हुई है। जैसे कहते हैं ना एक बिलियन डॉलर का ट्रेड हुआ है, तो उसमें गुड्स एंड सर्विसेज भी इंक्लूड है। तो हम लोग यहाँ पर वैल्यू या फिर मनी के फॉर्म में वॉल्यूम ऑफ ट्रेड को अब डिफाइन करते हैं। कॉम्पोजिशन ऑफ ट्रेड यानी किस तरीके के सामान का आप कह सकते हैं ट्रेड हुआ है, ऑयल का ट्रेड हुआ है, ये मशीनरी का ट्रेड हुआ है, डिफेंस इक्विपमेंट का हुआ है, तो वो कॉम्पोजिशन में आ जाता है। डायरेक्शन ऑफ ट्रेड किस कंट्री से किस कंट्री में हो रहा है, डेवलपिंग से अंडर डेवलप्ड में हो रहा है ट्रेड, एड या फिर आपका एशिया से अफ्रीका में हो रहा है, किस डायरेक्शन में ट्रेड हो रहा है उसको हम लोग डायरेक्शन ऑफ ट्रेड बोलते हैं। अब देखो हम लोग यहाँ से स्टार्ट करेंगे पैटर्न्स ऑफ international trade. ये सबसे पहला जो हम लोग जो बेसिक पैटर्न है मेडिवल एज का, पुराने समय का, तो उसमें क्या देखा जाता था कि आपकी जो ऐसी कंट्रीज है, देखो इसको एक मैप से हम लोग यहाँ पर समझते हैं, यही सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर लिखी भी हुई है तो कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। देखो मेडिवल एज में क्या होता था आपका इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन से पहले कि ये जो जितने भी अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ है, यहाँ एशिया की जो कंट्रीज़ हैं या जो आपका जो लेटिन अमेरिकन कंट्रीज़ है आपकी, तो ये क्या करती थी, ये ज़्यादा एक्सपोर्ट करती थी। देखो येलो वाला पार्ट जो है वो एक्सपोर्ट का है, तो ये क्या करती थी, ये पूरे यूरोप में या यहाँ से आपका अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में ये एक्सपोर्ट करती थी। और यहाँ पर आप देख रहे हो कि इंडिया से भी एक्सपोर्ट हो रहा है। अब वैल्यूएबल गुड्स का क्या मतलब है, जैसे इंडिया के पास थे मसाले, स्पाइसेस, इनके पास थे आपके गोल्ड या बहुत सारी ऐसी रिसोर्सेज, चाइना के पास भी ऐसी रिसोर्सेज थी जो उस समय पर वैल्यूएबल मानी जाती थी, और यूरोपियन जो कंट्रीज़ है यहाँ पर ज़्यादा इम्पोर्ट होता था। लेकिन जैसे जैसे इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आया तो देखो ये पैटर्न जो है ये थोड़ा सा चेंज हो गया। अब क्या हो रहा है आपका पैटर्न में क्या चेंज हो गया है कि अब जो आपकी नॉर्थ अमेरिका है या यूरोप है, ये मैन्युफैक्चर्ड गुड्स को ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहे हैं। कहाँ पर? आपका लेटिन अमेरिका में या फिर आपका अफ्रीका में या आपका इंडिया के साइड या चाइना में। यानी अब जो एक्सपोर्ट है वो ज़्यादा कौन कर रहा है आपका America, USA, sorry America, Europe, ये सब एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं। और इम्पोर्ट कौन से, जो आपके लेटिन अमेरिका है या फिर आपका जो अफ्रीकन रीजन्स है या फिर आपके जो इंडिया, चाइना, रशिया, ये सारे जो पार्ट्स हो गए, ये अब कैसे हो गए, थोड़ा सा आपके ये मैन्युफैक्चर्ड गुड्स पर डिपेंडेंट हो गए और ज़्यादा इंपोर्ट करने लगे। रशिया के ऑल्दो आपका काफ़ी जल्दी वहाँ पर भी इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आ गया था, तो रशिया भी मैन्युफैक्चर्ड गुड्स बनाने लगा था। यही सारी चीज़ें हमने यहाँ पर लिखी भी हुई है, लेकिन पैटर्न हमेशा चेंज होता है हर समय के साथ। देखो उस समय पर जो पैटर्न था वो बदला इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की वजह से, जो मेडिवल एज का पैटर्न था। फिर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का जो पैटर्न था वो एक बार फिर से बदला वर्ल्ड वॉर के बाद। कैसे बदला? क्योंकि उस टाइम पर जापान भी एक बहुत अच्छी ही ट्रेडिंग कंट्री थी, लेकिन जो भी वर्ल्ड वॉर में जो भी चीज़ें हुई, ओवरऑल आपका पूरा पैटर्न ही चेंज हो गया। यहाँ से कई सारी जो ब्रिटिश कॉलोनीज थी वो आज़ाद हो गई, जैसे इंडिया भी आज़ाद हुआ, आपका पाकिस्तान आज़ाद, आपको अलग अलग जो छोटे छोटे देश बन गए, पाकिस्तान, बांग्लादेश, और यहाँ पर आपके धीरे धीरे करके जो वर्ल्ड वॉर के बाद क्या हुआ, मेजर आप मान लीजिए इंडिया या कुछ अफ्रीकन जो कॉलोनीज थी ब्रिटिशर से आज़ाद हुई, अब वो सेल्फ डिपेंडेंसी की ओर बढ़ने लगी, उन्होंने अपना प्रोडक्शन स्टार्ट किया, अपना जो एक्सपोर्ट है उसको थोड़ा बहुत बढ़ाना स्टार्ट किया। तो यहाँ पर आप मैप में देखोगे कि ऑल्दो जो ऑरेंज कलर है यानी इंपोर्ट वाला कलर वो ज़्यादा है, लेकिन उसके साथ कई पार्ट्स में क्या है आपका येलो कलर भी दिख रहा है, यानी इंडिया ने एक्सपोर्ट करना भी स्टार्ट करा, धीरे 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 ग्रो करना, और चाइना ने भी एट द सेम टाइम धीरे धीरे ग्रो करना स्टार्ट किया। यहाँ कुछ जो नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज़ है उन्होंने ग्रो करना स्टार्ट किया, वो भी एक्सपोर्ट करने लगी। आपका जो लेटिन अमेरिका का यहाँ वाला पार्ट है वो भी थोड़ा थोड़ा एक्सपोर्ट करने लगा। तो ये जो कंट्रीज़ है ये सेल्फ डिपेंडेंट बनने लगी और फिर से एक पैटर्न में शिफ्ट आया WORLD TRADE के। यहाँ पर क्या हुआ कि इंडिया भी अब कुछ फील्ड्स में एक्सपर्ट हो गई तो वो भी मैन्युफैक्चर्ड गुड्स बना रही है। चाइना ने तो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में बिल्कुल रिवॉल्यूशन ला दिया। आज के टाइम पे अगर आप देखोगे तो चाइना बहुत ज़्यादा मैन्युफैक्चर्ड गुड्स को एक्सपोर्ट करती है। तो चाइना में तो बहुत ज़्यादा एक तरीके से आप कह सकते हैं वो लीडिंग प्रोड्यूसर बन गया मैन्युफैक्चर्ड गुड्स का। पहले क्या था, ब्रिटिशर्स क्या करते थे कि आपका रॉ मटेरियल इन छोटे अपनी कॉलोनीज से, जो भी इंडिया एशिया में जितने भी कंट्रीज थे या अफ्रीका में, उनसे रॉ मटेरियल लेके क्या करता था कि मैन्युफैक्चर्ड गुड्स अपनी इंडस्ट्री में बनाया, फिर उन्हीं को महंगे दाम में बेच दिया। लेकिन अब क्या था, अब धीरे धीरे ये कंट्रीज सेल्फ सफिशिएंट होने लगी और इन्होंने अपना ही ही ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे trading blocs क्या होते हैं। यहाँ तक का हमने World war 2 के बाद कैसे पैटर्न चेंज हुआ उसे देख लिया। trading blocs क्या होते हैं, ये कुछ रीजन्स में यानी आसपास की कंट्रीज़ में या आसपास के रीजन्स में ये अपनी मर्जी से या अपना किसी एग्रीमेंट की वजह से ये जो साथ में जुड़ जाती हैं कई सारी कंट्रीज़, तो उसे हम लोग कहते हैं trading blocs. Trading blocs refers to associations between group of neighboring nation states in a region for purpose of promoting and liberalizing trade. बहुत सारे trading blocs है, जैसे आपका नाफ्टा बहुत फेमस है, ये जो आपका अमेरिका है, आपका कनाडा है और कई सारी जो आपकी नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज है, इनको मिलाकर के आपका नाफ्टा बनता है। उसके बाद आपका नीचे आप देखोगे तो यहाँ पर union of South American nations भी है, आपका सेंट्रल अमेरिकन सिस्टम भी है, ईयू भी है आपका यूरोपियन यूनियन, यहाँ पर आप देखोगे ईयू यहाँ पर दिखेगा, अफ्रीकन यूनियन है आपका, अरब लीग है आपका। इसी तरीके से इंडिया जो है वो सार्क का पार्ट है आपका, South Asian Association for Regional Cooperation, फिर आपका एशियान आ जाता है, फिर आपका यूरेशियन इकोनॉमिक कम्युनिटी आ जाती है। तो ये कुछ और यहाँ पर पैसिफिक आइलैंड्स फोरम, ये कुछ इंपॉर्टेंट एंड trading blocs है। इसका मैप बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही इम्पैक्टफुल होता है trading blocs का मैप जब भी आप international trade को पढ़ रहे हो। अब देखो covid-19 क्योंकि ये आज अब हो चुका है, काफ़ी समय हो चुका है, 2-3 साल हो चुके हैं इसको, लेकिन फिर भी इसके long lasting impacts world economy पे या WORLD TRADE पर रहे ही हैं। इससे क्या हुआ है कि GlobalTrade is increasing by about 10% per year, यानी ट्रेड जो है वो पहले से बेहतर हुआ है, इंक्रीज हो रहा है। covid-19 के बाद ट्रेड लगातार बढ़ता चला जा रहा है। East Asian economies are increasing exports, in other developing regions trade recovers more slowly. थोड़ा सा जो डेवलप्ड डेवलपिंग जो कंट्रीज़ है वहाँ पर धीरे धीरे ट्रेड रिकवर हो रहा है, मगर और बेहतर है, पहले से बेहतर है। और डेवलप्ड कंट्रीज़ में तो बहुत तेज़ी से आपका ट्रेड हो ही रहा है। जैसे आपने देखा होगा covid-19 के बाद चाइना ने बहुत अच्छी, बहुत जल्दी से रिकवरी करी, बहुत जल्दी से उसने अपना ट्रेड वगैरह इंक्रीज़ किया। अब देखो प्री पैंडेमिक लेवल से भी बेहतर हो चुके हैं ट्रेड कई सारे गुड्स का, कई सारी चीज़ें जो है पैंडेमिक आने के पहले जो चीज़ें उतनी ज़्यादा ट्रेड नहीं हो रही थी वह पहले से भी बेहतर ट्रेड हो रही हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स थे covid-19 ट्रेड सिनेरियो के। अब लेटेस्ट डेटा के अकॉर्डिंग जो 2023 में क्या-क्या चीज़ें हुई हैं, कैसा GlobalTrade आउटलुक रहा है, WTO की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कैसी चीज़ें रही हैं, उसको हम लोग यहाँ पर कवर करने वाले हैं। देखो सबसे पहले अनइवन इकोनॉमिक रिकवरी, ऑब्वियस सी बात है कई सारी चीज़ें आपकी 2022 से हुई है, जैसे रशिया यूक्रेन का वॉर चला है और covid-19 से थोड़ा सा आगे ही बढ़ी थी दुनिया, बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं थे, तो अनइवन इकोनॉमिक रिकवरी हुई है। जैसे चाइना में मैंने अभी बात की थी, चाइना और यूएसए इन्होंने बहुत जल्दी बहुत अच्छी रिकवरी की, बहुत फास्ट लेवल पे। लेकिन जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है, जो जैसे श्रीलंका हो गई आपकी, आ, आपकी पाकिस्तान की इकोनॉमी तो बहुत ही ख़राब हालत में है, या आपकी जो दूसरे डेवलपिंग जो कुछ अफ्रीकन नेशंस है वहाँ पर भी बहुत ख़राब हालत चल रही है। वहाँ पर कोविड के बाद से ही उनकी इकोनॉमी अभी तक क्या है रिकवर कर ही नहीं पाई है, back to back back to back. जैसे श्रीलंका जो है वो बहुत ज़्यादा डेप्ट में चला गया था, इसको भी अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देखो macro economic instability brought through higher levels of डेप्ट, यानी डेप्ट की वजह से भी कई सारी कंट्रीज, इवन पाकिस्तान पे भी इतना ज़्यादा इंटरनेशनल डेप्ट है, उनके फॉरेन रिजर्व्स खत्म हो चुके हैं। आपको लेटेस्ट न्यूज़ में भी आपको पता चला होगा आईएमएफ से लोन लेने की कितनी बार कोशिश की पाकिस्तान ने, या चाइना से काफ़ी ज़्यादा लोन ले रखा है। आपका श्रीलंका में किस तरीके से इंटरनल क्लैशेस हुए थे गवर्नमेंट के और सिटीजन्स के साथ में, तो ये सारी चीज़ें हो रही है। बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो चुकी है कई सारे डेवलपिंग नेशंस में, जबकि जो चाइना है या यूएसए है ये लोग बहुत अच्छे से प्रोग्रेस कर रहे हैं। कोविड के बाद इनको तो भैया फ़ायदा ही हुआ है। Government interventions and policies affecting international trade, देखो कुछ गवर्नमेंट ने अपनी पॉलिसीज़ में भी चेंजेस किए हैं आफ्टर आपके ये 2022 या 2023 में, जहाँ पर कार्बन लीकेज से रिलेटेड चीज़ों को टैकल करने के लिए, या आगे जो हम लोग एक ग्रीन इकोनॉमी की बात करेंगे वहाँ पर भी क्या हो रहा है कि कुछ चीज़ों के इम्पोर्ट्स को प्राइस को ज़्यादा बढ़ा दिया है गवर्नमेंट ने, जिसकी वजह से ट्रेड जो है वो डिस्करेज हो रहा है। Lasting changes in consumers spending, देखो जब ये covid-19 हुआ या आपके जो ऑयल के प्राइसेस बढ़े, रशिया यूक्रेन वॉर हुआ, तो उसके बाद से क्या हो गया, जो कंज्यूमर है उसके अंदर एक तरीके का चेंज आ चुका है। आज का जो कंज्यूमर है वो ज़्यादा खर्चा भी नहीं करना चाहता, वो ज़्यादा कुछ खरीदना नहीं चाहता है, ज़्यादा एक होता नहीं, जैसे इंडिया की अगर हम लोग बात करें तो ये ट्रेंड काफ़ी लंबे टाइम से चल रहा है कि जो कंज्यूमर है वो ज़्यादा कुछ खरीदना ही नहीं चाहता, ज़्यादा एक्सपेंडिचर करना ही नहीं चाह रहा है। तो अगर करेगा ही नहीं तो ट्रेड भी, देखो जब कंज्यूमर डिमांड करता है तभी कंट्री ट्रेड करती है ज़्यादातर। अब नेक्स्ट हम लोग देखेंगे effect of conflict in Ukraine, ये इसका बहुत ज़्यादा वीट के, आप कह सकते हैं जो रशिया यूक्रेन का वॉर हुआ है उसका वीट पर बहुत इम्पैक्ट पड़ा है, क्योंकि रशिया एक लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ वीट है। साथ में आपका ऑयल प्राइसेस पे भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा था इसका। ऑयल प्राइसेस उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा राइज करे थे, अभी भी राइज ही कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा बहुत बेटर है conditions. Trade agreements and regionalisation trends, अभी हमने ट्रेडिंग ब्लॉक की बात करी थी कि कुछ ट्रेड एग्रीमेंट्स क्या होते हैं, ये भी आपका ट्रेड को इम्पैक्ट करते हैं। जैसे कुछ कंट्रीज़ ने आपस में किया ट्रेड एग्रीमेंट, तो उसकी कई सारे ऐसे भी क्लेम्स होते हैं जिसकी वजह से दूसरी कंट्रीज़ के साथ आप ट्रेड नहीं कर सकते, या आ, किसी पर्टिकुलर चीज़ का ट्रेड जो है वो आप इन्हीं कंट्रीज़ के साथ करेंगे, या ज़्यादा अलग अलग जो छोटे छोटे trading blocs बन जा रहे हैं धीरे धीरे, सारी दो तीन कंट्रियां मिलके आपस में trading blocs बना ले रही है, तो वो भी एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ है। उससे भी पूरा ओवरऑल जो वर्ल्ड का ट्रेड है ना वो धीरे धीरे कम होता चला जा रहा है। Transition towards a greener global economy, कई सारे देश जो है वो ग्रीन ग्रीन इकोनॉमी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, यानी ऐसी जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो। इसकी वजह से क्या हो रहा है कि एनर्जी रिसोर्सेज जैसे आपका जो कोल, पेट्रोलियम या आपके जो एलपीजी या आपकी जो ऑयल के प्राइसेस है, ये सारी चीज़ें बढ़ रही है, या ऐसी चीज़ें कई सारी कंट्रीज़ में कार्बन एमिशंस को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे मूवमेंट्स चलाए जा रहे हैं, गवर्नमेंट उस पर ध्यान दे रही है, तो उससे क्या हो रहा है कि एनर्जी जो एनर्जी के जो रिसोर्सेज है उनकी भी प्राइसेस बढ़ रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ जो मैं स्टार्टिंग में यहाँ पर रह गई थी कि क्यों होता है आखिर ट्रेड एड, वो यहाँ पर मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ कि मेन जो इसके पीछे रीज़न है that is comparative advantage. Comparative advantage क्या है, ये Ricardo की एक थ्योरी थी जिसमें Ricardo ने एक्सप्लेन करा था कि आपका जो दो कंट्रीज़ है वो कब ट्रेड करेंगी, जब आपको कोई चीज़ अपने यहाँ देखो सारी चीज़ें, जैसे इंडिया की अगर हम लोग बात करें तो इंडिया एक बहुत रिसोर्स रिच कंट्री है, आपका नॉर्थ से लेके साउथ तक, ईस्ट से वेस्ट तक ऑलमोस्ट हर तरीके की रिसोर्सेज इंडिया में अवेलेबल है। लेकिन फिर भी इंडिया क्यों ट्रेड करता है, क्योंकि कई चीज़ें ऐसी होती है जिसको प्रोड्यूस करना आ, जो है वो कंपैरेटिवली बेकार होता है या कंपैरेटिवली लॉस मेकिंग होता है रैदर देन उसे इंपोर्ट कर लेना। कई सारी ऐसी चीज़ें होती है जो आपको इंपोर्ट करना ज़्यादा आसान पड़ता है या ज़्यादा सस्ता पड़ता है उसको प्रोड्यूस करने से, तो इसी वजह से जो कंट्रीज़ है वो आपस में ट्रेड करती हैं। ये चीज़ Ricardo ने बताई थी कि कई बार क्या होता है कि एक comparative advantage होता है, कोई कंट्री किसी एक तरीके के गुड को बनाने में ज़्यादा एक्सपर्ट है या कहीं पर किसी एक चीज़ का प्रोडक्शन बेहतर हो रहा है, तो वो बेहतर रहता है कि आप अपने देश में उसको बना करके महंगे में उसको कंज्यूम करें, उससे बेहतर है कि आप सस्ते में दूसरे देश से ट्रेड कर लो। तो ये जो था ये आपका comparative advantage theory थी। अब देखो trade volume and GDP growth, जो आज की जो अभी latest 2023 और 2024 का जो डेटा है उसमें उसके WORLD TRADE के अकॉर्डिंग या WTO के अकॉर्डिंग क्या है कि आपका जो 22 के बाद से जो भी यूएसए में जो टाइट मॉनेटरी पॉलिसी है, जैसे आपको पता चला होगा कि यूएसए के फेडरल बैंक ने जो है वो रेट्स हाई कर दिए थे और उनकी मॉनेटरी पॉलिसी ही जो है वो बहुत ज़्यादा टाइट रही है। आपका यूरोपियन यूनियन में भी इन सब की वजह से क्या हो रहा है कि आपका जो ओवरऑल ट्रेड है ना वो उस पर भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो रहा है और धीरे धीरे एनर्जी प्राइसेस जो है वो कम हो रहे हैं। फिर चाइनीज़ जो पैंडमिक रिस्ट्रिक्शंस थी वो भी थोड़ी सी कम हो रही है, तो चाइना की इकोनॉमी भी ये पहले से बेहतर कर रही है। तो इससे क्या पता चल रहा है कि अब जो है covid-19 का या जो यूक्रेन का जो इम्पैक्ट है वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है और धीरे धीरे आपका ये जो आने वाले जो ईयर है वो ट्रेड के लिए बहुत ही बेहतर होने वाले हैं। अब देखो इसको हम लोग ग्राफ से समझेंगे कि देखो यहाँ पर पहले दो चीज़ें, एक है मर्चेंडाइज ट्रेड वॉल्यूम ग्रोथ, एक है real GDP growth at market exchange rate. तो यहाँ पर आप देखोगे ये अक्टूबर 2023 का डेटा है, यहाँ पर एक्सपेक्टेड कितना था आपका, एक्सपेक्टेड था आपका 1.7, लेकिन एक्चुअल आपको 2023 में कितना मिल रहा है, अराउंड 0.8। ये WTO ने अपनी लेटेस्ट रिपोर्ट में बताया। सेम चीज़ थोड़ा सा अगर इधर आते रियल जीडीपी ग्रोथ में कितना चेंज हो रहा है, तो यहाँ पर ज़्यादा चेंज नहीं है। आपने एक्सपेक्ट कितना किया था 2.4, लेकिन यहाँ पर कितना बन रहा है 2.6, तो इसमें बहुत ज़्यादा चेंज नहीं है। नेक्स्ट आगे के जो 2024 का जो फर्स्ट क्वार्टर होगा, यानी स्टार्टिंग के जो चार महीने होंगे आपके, सॉरी तीन महीने होंगे, उसमें इन्होंने 3.2 पहले भी एक्सपेक्ट किया था, अभी भी क्या है इनको लगता है कि 3.3 तक लगभग आएगा। और सेम चीज़ यहाँ पर 2.6 इन्होंने एक्सपेक्ट किया था और लग, अभी भी इनको लग रहा है कि 2.5 तक आएगा। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ आएगा क्योंकि अभी मैं जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अभी भी 2024 का कोई डेटा अवेलेबल नहीं है। इसके साथ हम लोग ये देख सकते हैं कि आगे जो आने वाला जो आपका टाइम है उसमें ट्रेड जो है वो और बेहतर तरीके से ग्रो करने वाला है। नेक्स्ट हम लोग लास्टली देखेंगे impact of Israel Hamas conflict on WorldEconomy. देखो अक्टूबर तक का जो हमारे पास डेटा था उसमें कुछ भी आपका, उसमें यूक्रेन वॉर का तो जिक्र है, उसमें covid-19 का तो जिक्र है, लेकिन उसमें अभी जो लेटेस्ट इसराइल और हमास का कन्फ्लिक्ट हो रहा है उसके बारे में अभी कोई भी चीज़ WTO ने या किसी एक पर्टिकुलर आप कह सकते हैं इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन ने या वर्ल्ड इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन ने अपनी कोई ऐसी रिपोर्ट सबमिट नहीं करी है। फिर भी कुछ ऐसी चीज़ें जो हमें यहाँ से इस वॉर से पता चल रही है कि देखो क्योंकि ये बहुत समय से ये वॉर चल रही थी, ये थोड़े-थोड़े समय पर होती रहती थी, ये कन्फ्लिक्ट तो था ही आपका इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में, लेकिन अभी जो करंट जो सिचुएशन है जिसमें वॉर लाइक सिचुएशन है, वॉर चल रही है, तो उससे जो मार्केट में रिएक्शंस हुए या जो इंस्टेंट आपके जो एक दो महीने में जो रिएक्शंस हुए उनको हम लोग यहाँ पर समझेंगे। सबसे पहले जो इन्वेस्टर्स हैं वो सेफ हेवन एसेट्स में इन्वेस्ट करने के बारे में सोचने लगे, यानी सेफ हेवन एसेट्स जो है वो ज़्यादा डिमांड में आ चुके हैं। गोल्ड प्राइस, आपको पता है कि जब भी कोई ऐसा युद्ध की स्थिति बनती है या कोई वॉर लाइक सिचुएशन होती है तो सबसे पहले लोग क्या सोचते हैं, इन्वेस्ट करो गोल्ड में या ऐसे प्रीशियस मेटल कि कुछ भी हो जाए भाई गोल्ड का जो वैल्यू है ना वो कभी कम होगी ही नहीं, किसी भी समय पे आपका गोल्ड की जो वैल्यू है वो हमेशा हाई ही रहेगी। तो इस वजह से गोल्ड के प्राइसेस बढ़ गए। और देखो सबको पता है कि अगर कहीं पर वॉर हो रहा है तो जो कंट्रियाँ लड़ रही हैं आपस में उनका तो बहुत नुकसान हो रहा है, लेकिन ऐसे कई देश हैं जिनका उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। सेम मिसाल है आपकी इस चीज़ की यूएसए। यूएसए के डॉलर की जो वैल्यू है वो स्ट्रेंथन हो गई है, स्टेबिलिटी आई है उसमें यूएस डॉलर की ही आप कह सकते हैं यूएस की जो ट्रेजरीज है वो भी डिमांड में आ गई है, यानी यूएसए को तो भाई फ़ायदा ही फ़ायदा हुआ है ये जो इसराइल और हमास का कन्फ्लिक्ट हो रहा है। डॉलर भी स्ट्रेंथन हो गया, उसकी भी वैल्यू बढ़ गई है, ट्रेजरीज की भी डिमांड बेहतर हो गई है पहले से। और साथ ही साथ जो वर्ल्ड में ऑयल प्राइसेस है, देखो इसराइल जो है वो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री नहीं है, लेकिन ये एक ऐसी स्ट्रेटेजिक लोकेशन में ये पड़ जाता है आपका इसराइल, क्योंकि ये मिडिल ईस्ट में है, तो इसकी वजह से अगर यहाँ पर कुछ भी वॉर वगैरह हो रही है, कुछ भी चीज़ है, तो वो एक तरीके से डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है आपका मिडिल ईस्ट जो है, वहाँ पर ऑयल प्रोड्यूसिंग कई सारे नेशंस है, तो वहाँ पर ये ओवरऑल आपने स्टार्टिंग में जब अक्टूबर में जब ये लड़ाई स्टार्ट हुई या सितंबर एंड से, तो वहाँ पर फर्स्ट वीक में या थोड़े समय के लिए ऑयल में प्राइसेस में इंक्रीज देखा गया, लेकिन फिर धीरे धीरे ईरान ने क्या किया, अपनी जो सप्लाई है उसको बढ़ाया, क्योंकि ईरान एक ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री है, और उससे क्या हुआ, धीरे धीरे जो प्राइसेस है वो फिर से कंट्रोल हो गए। मगर अगर युद्ध जो है, जो वॉर है वो लंबे टाइम तक चलेगा तो आपकी ये प्राइसेस जो है वो फिर से इंक्रीज हो सकते हैं। हम लोग लास्ट में देखेंगे इंडियन इकोनॉमी पर Israel-Hamas conflict का क्या इम्पैक्ट पड़ा है। इंडिया और इसराइल के बीच में हर साल लगभग 10 बिलियन डॉलर्स का ट्रेड वॉल्यूम जो है वो आप कह सकते हैं ट्रेड होता था, यानी 10 बिलियन डॉलर्स की वर्थ का आपका ट्रेड इन दोनों के बीच में होता था। लेकिन अब धीरे धीरे ये क्या हो रहा है, ये इम्पैक्ट कर रहा है। क्यों? क्योंकि इंडिया जो है जैसे जो मेजर एक्सपोर्ट करता था वो इसराइल को ऑटोमोटिव डीजल करता था, केमिकल और मिनरल प्रोडक्ट्स करता था, मशीनरी करता था, आपका प्लास्टिक, टेक्सटाइल और एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स, ये सारी चीज़ें इंडिया एक्सपोर्ट करता था। इसराइल क्या क्या बेचता था इंडिया को? डिफेंस मशीनरी, बहुत सारे हमारे डिफेंस इक्विपमेंट्स इसराइल से ही आते हैं, पेट्रोलियम ऑयल्स बेचता था, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स, ट्रांसपोर्ट इक्विपमेंट्स। तो इसराइल और इंडिया के बीच में बहुत स्ट्रॉन्ग ट्रेड रिलेशंस थे। अब इसराइल अगर युद्ध कर रहा होगा तो वो अपना जो भी डिफेंस इक्विपमेंट है या जो भी अपनी चीज़ें हैं, अपनी जो रिसोर्सेज है उन्हें एक्सपोर्ट करने की जगह अपने वॉर में ही ही उसका यूज़ करेगा। तो इससे ओवरऑल जो आपका ट्रेड का वॉल्यूम था वो पहले से कम हो जाएगा। साथ ही साथ जो इंडिया यूएसए यूएई और इसराइल के बीच में एक ट्रेड कॉरिडोर भी बन रहा था, जिसको अभी के लिए जो मतलब बिल्कुल इनिशियल स्टेज पर ही था, मगर इससे भी क्या हो सकता है, इम्पैक्ट आ सकता है, क्योंकि अभी इसराइल वॉर में लगा हुआ है, तो इस कॉरिडोर पर भी, इसकी मेकिंग पे भी इम्पैक्ट आ सकता है। देखिए ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट थे तो आप उससे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आपको इस टॉपिक के हैंड रिटन नोट्स मेरे telegram channel पर मिल जाएंगे, आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। और थैंक यू फॉर वॉचिंग।